हेरे दोस्तों आज किस वीडियो में हम लोग परसेंट आने की प्रतिसत निकालने का बहुत ही असान तरीका सिखने वा रहे हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखे तभी आपको समझ में आएगा देखिए हमरा पहला क्वेशन है कि 400 का आर्थ प्रतिसत निकालने का अर्थ क्या होता है देखिए हम सब्सक्राइब 400 को इस आठ सी गुना करेंगे देखिए 400 गुना आठ अब यहां जो प्रतिसत दिया गया इसका अर्थ होता है 100 अब इस प्रतिसत के बदले है हम लोग इस गुना के नीचे 100 लिख देगे आने की बड़ा में लोग 100 लिख देगे से आठ को गुना कर देंगे तो हमें मिल जाएगा 32 आनि की 400 का जो आठ प्रतिसत हो जाएगा वो 32 हो जाएगा यही हमारा अंसर हो जाएगा तो यह तरीका होता है किसी भी संख्या का प्रतिसत निकालना अब लोग second question को solve करेंगे जो थोड़ा अलग है देखिए इसमें कहा गया है 156 का 20 प्रतिसत निकालें तो सेम प्रसुस से हम लोग क्या करेंगे 156 करेंगे और गुना में हम लोग 20 कर देंगे और फिर से बटा में हम लोग इस प्रतिसत के बदले 100 लिख देंगे अब ध्यान देजे यहां फिर से चेक कीजे क्या गट रहा है तो सबसे पहले हम 0 और 0 को काट देंगे क्योंकि उपर नीचे दोनों में 0-0 है अब असानी से आप 2 से 10 को काट सकते हैं 5 बार में लेकिन इसे ना काट के आप क्या कीजिए इस 156 को गुना कीजिए ताकि आगे आपको calculation करने में फायदा हो असानी हो तो 2 से 156 से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा दो चक 12 आनि कि 2 आ जाएगा 2 पज़ा 10 और 11 हो जाएगा और यहां फिर 2 एकम 2 और 3 हो जाएगा आनि कि 312 हो आ रहा है 156 गुना 2 इसके बटे में 10 देंगे क्योंकि हम पहले से 10 बचा हुआ है तो 10 दीख देंगे अब इस 10 से 312 को असानी से हम भागा दे स सकते हैं और यहां हम पॉइंट ही बठा देंगे दसमलो बठाएगे तो 31 दसमलो दो आ जाएगा लेखिए यही हमारा फाइनल अंसर हो जाएगा आनि कि 156 का 20 परतिसत हो जाएगा 31 दसमलो दो तो अब चलिए हम लोग 3 कुशन को सॉल्व करेंगे जो हमारा है 249 परतिसत नि है तुसे कड़िए अब चेक करने पता चलिएगा कि यहां कुछ कोमन नहीं कुछ नहीं कर रहा है तो आप ऐसे जितने में क्या करेंगे आप दोनों संख्याओं को ऊपर की संख्याओं को गुणा कर दीजिए आनि कि 249 कर देंगे अब भटा में लोग 100 कर देंगे तो पहले यहां देखें 12 है तो इधर से हम लोग 2 अंग गिनएंगे 1-2 अर यहां पोइंटी बठाएंगे आन्ये दसमड़ो बठाएंगे तो यह हमारा देखें, यह हमारा final answer हो जाएगा 21.5 एक यह हमारा फाइनल इंसर हो जाएगा तो यह तरीका होता है किसी भी संख्या का प्रतिशत निकालना तो उम्मीद करते हैं आपको सारा मेंतर समझ माला चुका होगा तो अगर आपको वीडियो प्संद आतर वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सुस्क्राइब बजो थेंक यू